अवैध धर्मांतरण केस में Uttar Pradesh में बड़ा खुलासा। अवैध धर्मांतरण केस में आरोपी इस्लामिक स्कॉलर मौलाना कलीम सिद्दीकी से एटीएस की पूछताछ में कई बड़े खुलासे हुए। अब तक एक हज़ार लोगों का अवैध तरीके से धर्म परिवर्तन और विदेश से करोड़ों फंडिंग लेने की बात सामने आई है और जून में गिरफ्तार मौलाना उमर गौतम इनका चेला है। इनकी संस्था में सत्तावन करोड़ रुपए विदेश से आए थे। बताया जा रहा है कि ये पूरी फंडिंग मौलाना कलीम सिद्दीकी ने ही कराई थी। मौलाना कलीम सिद्दीकी से एटीएस की पूछताछ में कई बड़े खुलासे हुए। कलीम सिद्दीकी ने खुद के खाते में तीन करोड़ रुपए मंगाए थे, जबकि अपने चेले मौलाना उमर गौतम की संस्था में सत्तावन करोड़ रुपए की ये पूरी फंडिंग कराई। सिर्फ बहरीन से डेढ़ करोड़ रुपए आए। पूछताछ में रुपये का हिसाब का कोई जवाब नहीं मिला। मौलाना कलीम सिद्दीकी ने उमर गौतम और उनके साथियों को अलग अलग राज्य में अलग अलग तरीके की स्पीच देना, किसी व्यक्ति से क्या बात करनी है इसकी भी ट्रेनिंग दी। उमर गौतम और उसके साथी के जरिए पूरे देश में धर्मांतरण सिंडिकेट चलाने का काम कर रहा था। एटीएस को कई ऐसे वीडियो हाथ लगे जिसमें कलीम सिद्दीकी ने गैरकानूनी बातें धर्मांतरण के लिए कही हैं। एटीएस सूत्रों के मुताबिक कलीम सिद्दीकी लोगों को जन्नत का लालच और जहन्नुम का खौफ जैसी बातों में उलझाकर उनका धर्म परिवर्तन कराता था। कुछ समय पहले मुंबई में आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत की अगुवाई में हुए राष्ट्र प्रथम और राष्ट्र सर्वोपरि कार्यक्रम में भी मौलाना कलीम शामिल हुआ था। इसके अलावा वो अभिनेत्री सना खान का निकाह कराने को लेकर भी चर्चा में रहा है। Special desk, news plus.
ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए देखते रहिए news plus. News plus 24 into seven channel को सब्सक्राइब करें, अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाएँ।